Hello everyone assalamu alaikum and welcome back to another video पाकिस्तान vs और इंडिया मैं चुगा और पाकिस्तान हार गया वेल प्लेड विरात कोली वेल प्लेड मुहम्मद इफ्तिखार ठीक है मुहम्मद इफ्तिखार एक ए चाचा I think मुहम्मद इफ्तिखार यह ना नाम यह मैंने एक चीज़ नोट किया मुहममद इफ्तिकार एक ए चाचा गया है कोई हेटर ही नहीं है वह पॉल भी मिस्स कर रहा था मैं घर से बाइड था तो मैं दरास पर देख रहा था कोई नहीं पूछ रहा मतलब कोई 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 कमेंट नहीं कर रहा मगर उधर वह जो साथ था शानमक्सूद या मसूद आइडोंट नो थोड़ से मिटकर फ्यूजन है वह करता तो भी सारे चैट में शुरू हो जाते भी मतलब हेटर तो कोई नहीं है और तो भी जिन लास्ट ओवर अफकॉर्स अब लास्ट ओवर की बात करते हैं लास्ट ओवर जी करवाया मुहम्मद नवाज ने तो इतना प्रेशर और उनसे नहीं हो पाया खैर है अब ना इस यह वीडियो में थोड़ी सी इसले बना रहूं क्योंकि वह पिच्छर्स होती है ना मॉटिवेट करने के लिए लाइक नेवर फॉर्गट यूर पास्ट यूर पीछे देख रहाता है मैं यह वो वीडियो बना रहूं अब भाई जान मॉहमद नवाज ने कल का मैच रहाया सोशल मीडिया पर लोग शुरू हो गए स्पिनर से कोन आखरी वर करवाता है और यह और यह कोवर किसने दिया अब थोड़ा सम पीछे जाएंगे तो एश्यक आपके इंडिया में एक मुहमद नवाज ही आए थे जब आए थे हम टार्गिट चेस करे तो नहीं हो रहा था तो यह आए थे इन्होंने च्छक्ये लग स्पिनर को पीछे से दिया किसने वो कैप्टन ने बाबर आजम ओके इसको चलो अब इसको क्रिटिसाइज करने लग जाते हैं और उधर जब मुहमद नवाज का उसका वो बेटिंग ओडर की दिरम्यान में यह था लाइक वो मतलब जो होता है ना सेलेक्ट किया कैसे कैसे आ नहीं पता उसको अलग भेजा गया था समझ रहे हो बिर जब जब वो मुहमद नवाज च्छक्के मारे तो कैप्टन सी में भी बड़ी वावा होई किया क्या कैप्टन सी है और कल वही क्रिटिसाइज करें यार मुझे एक बात पता है पाकिस्तान की अवाम लाइक एक दो न ना किसम से पाकिसान टीम मज़ा आ जाता है आजकल मैस देखने के यार कसम से यार खेर हार जीत होते रहती है कोई मसले वाली बात नहीं है यह चोटे-चोटे-चोटे मैट्रिक फेल सोफे यूं बैटके कोचीज होते हैं ना यह ट्रॉल करने में इने बड़ा मज़ा आता ह है इनको खुद कुछ भी नहीं आता है मुझे इतना बत है